जैसा कि हम सब जानते हैं, WWE में बहुत ज़्यादा रिस्क हैं क्योंकि आपको पता भी नहीं चलता और कब आपका करियर खतम हो जाता एक इंजरी की वज़े से अभी हाली में WWE के कुछ ज़्यादा ही सूपरस्टार इंजर्ड हुए हैं, जैसे कि बिग कैस इंजरी की वज़े से काफी लंबे समय से बाहर चल रहे हैं फिर समोह जो को इंजरी हुई, रिकवर होके वापसी करी, अब वो फिर इंजर्ड हैं दीन एम्रोस की इंजरी जिनके वारे में अभी पता ही नहीं है कि वो कब वापसी करेंगे WWE में अभी नवंबर के मन्त में WWE सूपरस्टार ने लंबी इंजरी रिकवरी के बाद वापसी करी वो WWE देखने वाले काफी फैन्स की फैवरिट होंगी, जिनका नाम है पेज, पेज 25 साल की बिटिस रैसलर हैं जैसा कि हम जानते हैं, पेज काफी टाइम पहले इंजरी और उसके बाद WWE से बैन की वज़े से बाहर चल रही थी अभी November के मन्त में उन्होंने शानदार वापसी करी और First Women's Royal Rumble के लिए वो बहुत excited थी बट पिछले मन्त एक Live Event में पेज को चोट लगी जिसकी बाद रिपोर्ट्स आएं कि वो First Women's Royal Rumble में नहीं देख पाएंगी लेकिन अब एक और बड़ी अपडेट्स आ रही है कि पेज की इंजरी काफी सीरियस बताई जा रही है जिसकी वज़े से उन्हें WWE से रेटायर्मेंट तक लेना पड़ सकता है और वो कभी रिंग में नहीं देखेंगी ऐसा कुछ रिपोर्स में कहा गया है कि पेज की इंजरी कुछ टाइम पहले WWE सूपरस्टार एज की भी इंजरी से ज़्यादा सीरियस है जिसकी वज़े से एज को रेटायर्मेंट तक लेना पड़ गया था आपको बता दूँ पेज को गरदन और रीड की हड़ी के बीच में चोट आई है जो की एज की इंजरी से काफी मिलती दूलती है पेज की इंजरी के बाद कहा गया था कि चोट इतनी बड़ी नहीं है और लगा भी क्योंकि उसके बाद पेज रौ में एक वीग नहीं दिखी बट उसके बाद हुई रौ में पेज महाँ दिखी बट उन्होंने रिंग में फाइट नहीं लडी थी और अब ऐसी अपडेट पेज और उनके फैंस के लिए अच्छी नहीं है पेज ने इंस्टाग्राम पे भी बोस्ट किया है जिससे लग रहा है कि वो लंबे समय के लिए एक्शन से दूर होने वाली है इतनी कम एज में दो बड़ी इंजरी और दूसरी तो ऐसी जिसने उनक प्रिसिंग अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और फेस्बुक और इस्टाग्राम पे भी हमसे जुड़े हैं धैंक यू